Everyone, welcome to the channel. आज के इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ आपके साथ में कुछ Kitchen tools जो आपके Kitchen में डेफिनेटली होने चाहिए। ये काफी काम हमारा आसान कर देते हैं। मैंने ट्राई किया है, इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने का, तो इनकेस आपको कुछ भी चेकआउट करना हो तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए लेट नहीं करते हैं, फटाफट आज का वीडियो शुरू करते हैं।
ये है एक बहुत ही अट्रैक्टिव दिखने वाला measuring cups. तो अगर आपको बेकिंग वगैरह का शौक है तो फिर ये एक मस्ट बाई है। है तो ये प्लास्टिक का, पर इसमें मार्बल की इफेक्ट दी गई है और बहुत ही कम प्राइस में ये मिल रहा है Amazon पे और दिखने में काफ़ी अप मार्केट लगता है। नेक्स्ट है ये ब्लैक कलर के measuring cups. तो ये आपको कॉमनली मिल जाता है मार्केट में भी, काफ़ी अच्छे क्वालिटी का है। मैं बहुत टाइम से इसे इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद ये जो है ये एक अच्छा प्रोडक्ट है। तो जब भी आप कुछ भी छाक रहे हो यानी कि Deep fry कर रहे हो तो आपको ये इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये strainer का भी काम करता है और पिक करने में भी मदद करता है। ये है एक बहुत ही इनोवेटिव Chopping board, plastic का बना हुआ है ये, पर काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। तो इसे आपको इस तरीके से अपने स्लैब में लगा लेना है। उसके बाद एक कंपार्टमेंट दी हुई है अलग से जिसे आपको अटैच कर लेना है। तो जब भी आप चॉपिंग करोगे तो आप वेस्ट मटेरियल जो है सब्ज़ी वगैरह की वो इसमें इकट्ठा कर सकते हो, या फिर जो सब्ज़ी आप कट कर रहे हो वो भी इसमें आप इकट्ठा कर सकते हो वॉश करने के लिए। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा और काम को बहुत ही आसान बनाता है। ये है एक सीज़र जिससे आप काट सकते हो Leafy वेजिटेबल्स, चाहे आपको कट करना हो पालक, कोथमरी, स्प्रिंग अनियंस या फिर बीन्स कट करना हो तो उसे कट करने के लिए इसमें बहुत ही आसानी हो जाती है। और जो प्लास्टिक का यहाँ पे कोम जैसा दिया हुआ है उसकी मदद से आप इसे क्लीन कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा है अगर आपको चाकू से कट करने में दिक्कत आती हो तो। यहाँ पे कुछ कॉमनली Kitchen में यूज़ होने वाले टूल्स हैं, मैं आपको आगे वीडियो में एक एक करके दिखाऊंगी। हैं तो बहुत ही कॉमनली मिलने वाले पर बहुत काम में आते हैं। जैसे ये वाला जो मैशर है इससे आप पोटैटो भी मैश कर सकते हो, या अगर बैंगन वगैरह आपको मैश करना हो तो अच्छा है। यहाँ से आप लेमन जूस निकाल सकते हो आसानी से, बस नींबू डाला, प्रेस किया, लेमन जूस निकल गया। ये है एक पिज़्ज़ा कटर, तो इसकी मदद से आसानी से आप पिज़्ज़ा काट सकते हो। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ये क्या है, ये है ड्राई फ्रूट कटर। तो ड्राई फ्रूट अगर आपको बारीक काटना हो तो बस इसके अंदर डाल दीजिए, उसके बाद इसे फिट कर लीजिए अच्छे से और बहुत ही आसानी से बिना ज़्यादा प्रेशर लगाए जैसे आप रोटेट करोगे अपने आप बारीकी से ये ड्राई फ्रूट को कट करता जाता है। तो चाहे आपको कट करना हो बादाम या पिस्ता, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा मुझे ये। ये है ग्लास का oil dispenser, काफ़ी अच्छी हाइट है इसकी और काफ़ी अफोर्डेबल भी है ये। सबसे अच्छी लगी मुझे इसकी बिल्ड क्वालिटी। तो रबर स्टॉपर जो है वो बहुत ही अच्छा है, तो अच्छे से फिट हो जाता है ये, लीकेज नहीं होती। बस ऊपर का ये नॉब खोला, उसके बाद ऑयल डाला और वापस से इसे बंद कर दिया।
ये है क्लिप ऑन्स, ये हर Kitchen में Must Have है। तो जब भी आपका पैकेट में कुछ बच जाता है तो उस पर आपको रबर बैंड लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस उसके एंड को आप सिक्योर कर सकते हैं इस क्लिप ऑन की मदद से। ये एक लाइटर है बहुत ही लंबी हाइट का, जिसकी मदद से आप कैंडल वगैरह को आराम से बर्न कर सकते हो। इसकी रिफ़िल भी आती है, तो जब ये ख़त्म हो जाए तो आराम से इसमें रिफ़िल डाल सकते हो और ये सालों साल तक चलता है। मैं बहुत ही फ्रिक्वेंट इसे यूज़ करती हूँ। ये गार्लिक पिलर है, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो पहले गार्लिक को आपको इसमें डाल देना है, उसके बाद ज़ोर से प्रेस करना है। देखिए कितनी बारीकी से गार्लिक यहाँ पे हमारा छोटे छोटे पीसेस में कट हो गया है। तो ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ईजिली आप इसे गार्लिक को बारीक काट सकते हो। डिश वॉशिंग सोप को रखने के लिए ये होल्डर बहुत अच्छा है। ये सक्शन के साथ में आता है तो किसी भी दीवार पे आराम से ये फिट हो जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे सोप रख सकते हो। सोप को रखने के लिए भी अलग से यहाँ पे दिया हुआ है इस तरीके का, जिसे आप स्लाइड करके वॉश करके वापस से फिट कर सकते हो। तो किसी भी वॉल पे आपको लगाना हो, बस सक्शन की मदद से आप इसे प्रेस करके लगा सकते हैं। ये है स्टील का स्ट्रॉ। हम सभी जानते हैं प्लास्टिक का स्ट्रॉ अच्छा नहीं होता है, तो ये स्टील के स्ट्रॉ के साथ में यहाँ पे क्लीनर भी साथ में आता है, जिसकी मदद से आप क्लीन कर सकते हो। ये वाला क्लीनर बहुत हैंडी लगता है मुझे, इसकी मदद से आप सिंक वगैरह साफ़ कर सकते हो। ये है एक पीलर, जिसकी मदद से आप अनियन या फिर आपको पोटैटो पील करना हो तो इजीली पील हो जाता है अच्छे से बारीक शेप में। उसके बाद ये है एक और dispenser जहाँ पे आप रख सकते हो लिक्विड सोप। तो ये ग्लास का है या फिर आप यूज़ कर सकते हो इस तरीके का liquid soap dispenser, मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये। तो इसमें आपको डाल देना है लिक्विड सोप, उसके साथ में ऐड कर देना है बहुत सारा पानी। उसके बाद जब इस तरीके से प्रेस करोगे स्क्रबर को तो अपने आप वहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा लिक्विड सोप आता रहेगा। वैसे ये साथ में फ्री आता है इसके। उसके बाद यहाँ पे एक है फ्रॉथर, जिसकी मदद से आप मिल्क को फ्रॉथ कर सकते हो, तो कॉफ़ी वगैरह पीने के लिए बहुत ही ज़्यादा सही रहता है। ये है एक चॉपर, इसकी मदद से आप बारीक काट सकते हो अनियन को और टोमेटो को। तो बस आपको चार हिस्से में प्याज को कट कर देना है या टमाटर को कट कर देना है, फिर इसमें डालिए और यहाँ पे जो रस्सी दी गई है उसे पुल करिए और आप देखोगे कि मिनटों में आराम से बिना मेहनत के प्याज जो है वो बारीकी से कट हो जाता है। ये क्लीनर बहुत ही अच्छा है। तो ये वाइपर है, इसकी मदद से आप स्लैब को या फिर डाइनिंग टेबल को क्लीन कर सकते हो। तो मुझे ये काफ़ी हैंडी और अच्छा लगता है। ये है एक strainer, राउंड शेप का है, ये छोटे शेप का है, तो अगर आपको कम सब्ज़ी या फल वगैरह वॉश करना हो तो उसके लिए परफेक्ट रहता है ये। और ये स्क्वायर शेप का बड़ा strainer है, तो इसमें मैं जब ज़्यादा सब्ज़ी कट करती हूँ तो वॉश करती हूँ। काफ़ी हैंडी है, स्टाइलिश भी है दिखने में, तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। पर अगर आपको स्टील में नहीं और प्लास्टिक में जाना हो तो ये वाला strainer भी है, इसे भी मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। ये भी काफ़ी अच्छे बिल्ड क्वालिटी का है। ये एक बहुत ही इनोवेटिव चीज़ है, आप चाहो तो अपने सिंक पे इसे रख सकते हो। इसकी मदद से आपको कुछ भी स्ट्रेन करने में आसानी हो जाएगी, चाहे वेजिटेबल रखना हो आपको। और ये फोल्ड हो जाता है तो रखने में आसानी होती है, तो जब भी चाहिए तो इसे फैला करके आप अपने सिंक पे रख सकते हो एज ए डिवाइडर, और जब चाहिए तो इसे फोल्ड करके अंदर भी रख सकते हो।
इसमें आप रख सकते हो कोई भी गर्म बर्तन, तो अगर आपको स्लैब नहीं ख़राब करना है अपना तो उसके ऊपर में रख दीजिए बर्तन को, काफ़ी स्टाइलिश दिखता है ये। और ये तो हम सभी जानते हैं छन्नी है, इससे आप रोटियां भी सेक सकते हो, साथ ही साथ में आप इसमें सीख कबाब वगैरह भी आसानी से बना सकते हो। ये है बहुत ही अच्छा एक आइटम, इससे आप कद्दूकस कर सकते हो, चाहे आपको करना हो गाजर वगैरह को, तो ये तीन तरीके के शेप में आता है, या फिर आप ये हैंड वाला भी यूज़ कर सकते हो, ये भी अच्छा रहता है। यहाँ पे रोटियाँ सेकने के लिए मैं स्टोंग का इस्तेमाल करती हूँ, बहुत सही रहता है ये। इसकी मदद से आप किसी भी गर्म बर्तन को पकड़ सकते हो। ये है एक whisker, इसकी मदद से आप अंडे वगैरह को फेंट सकते हो, काफ़ी अच्छा रहता है ये। ये भी अंडे फेंटने के लिए वैसे एक अच्छा whisker है। उसके बाद ये हम सभी जानते हैं छानने में बहुत काम में आता है Kitchen के, काफ़ी हैंडी रहता है ये, तो मेरे हिसाब से हर Kitchen में ये छानने के लिए तो ज़रूर होना चाहिए। उसके बाद ये भी एक tong है, इसकी मदद से भी आप रोटियां वगैरह सेक सकते हो। और अगर आपको भारी बर्तन स्टील का उठाना हो तो इसकी ग्रिप बहुत अच्छी आती है, तो उसके लिए मैं ये प्रेफर करती हूँ। अब बात करते हैं चॉपिंग की, तो चॉपिंग के लिए आजकल मैं यूज़ कर रही हूँ ये फ्लेक्सिबल बोर्ड, ये बहुत अच्छा रहता है। इस पर आप चॉपिंग भी कर सकते हो या फिर आप Chopping board के ऊपर भी इसको रख सकते हो, तो ये वॉश करना आसान है और फोल्ड करके आराम से आप सब्जियाँ जो है वो कढ़ाई में ऐड कर सकते हो। Chopping board में मुझे ये वाला Chopping board बहुत ही अच्छा लगता है, राउंड शेप का है, ये दिखने में सुंदर लगता है, काफ़ी अफोर्डेबल है, तो कुछ स्टाइलिश ढूंढ रहे हो तो ज़रूर चेकआउट करिएगा। उसके बाद यहाँ पे आता है ये ब्रश, इसकी मदद से आप साफ़ कर सकते हो Stove को, तो Stove क्लीन करने के लिए बहुत ही अच्छा ब्रश है, तो मेटल ब्रास और नायलॉन का ये ब्रश आता है। उसके बाद बात करते हैं सिंक क्लीनिंग की, तो सिंक क्लीनिंग के लिए मैं यूज़ करती हूँ इस ब्रश की, ये काफ़ी स्लीक है, अफोर्डेबल है और बहुत ही अच्छे से सिंक को क्लीन करता है।
आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपके कुछ काम में आया हो। तो कुछ भी अच्छा लगता हो, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे कहा था, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर के चेक कर सकते हैं, वहां पे मैंने ट्राई किया है कि सारे का ही लिंक आपको प्रोवाइड कर दूं। तो चलिए इसी के साथ मैं आज का ये वीडियो यहीं तक रखती हूँ और मिलती हूँ आपसे अगली बार। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और मेरी वीडियोस को देखते रहिए। Bye bye.